नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारी एक और नई video में। आज की इस video में हम बात करेंगे कि अगर आपका बच्चा छः महीने से बड़ा है तो क्या आप अपने बच्चे को फ्रूट्स में जो mango होता है, आम जिसे हम कहते हैं, जो कि फलों का राजा होता है, वह हम गर्मियों के मौसम में दे सकते हैं कि नहीं? क्योंकि गर्मियों के मौसम के जो फल होते हैं, जैसे कि आप सभी को पता है, तरबूज होता है, खरबूजा होता है, आम होता है, तो इसमें से क्या आप अपने बच्चे को mango दे सकते हैं कि नहीं? क्योंकि बहुत से पेरेंट्स का मेरे पास कमेंट आता है कि मैम अपने बच्चों को हम mango दें या नहीं दें। तो देखिए दोस्तों, मैं आपको बता देती हूँ कि अगर आपका बच्चा छः महीने से बड़ा है तो आप अपने बच्चे को बेशक जो है आम जो है उसको दे सकते हैं, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। यह एक सीजनल फ्रूट होता है जो कि गर्मियों के मौसम का एक अच्छा फ्रूट होता है जो कि आप अपने बच्चे को दे सकते हैं। इससे आपके बच्चे को क्या क्या फ़ायदा होता है? सबसे पहले तो आपके बच्चे का डाइजेशन सिस्टम बहुत अच्छा होता है, बच्चे के अंदर जो है कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम नहीं होती है, क्योंकि इसमें जो है ना हाई फाइबर होता है, ठीक है। इसके अलावा यह आपके बच्चे की स्किन के लिए, बच्चे की आइज़ के लिए बहुत अच्छा होता है, क्योंकि इसमें विटामिन ए होता है। साथ ही साथ में ये आपके बच्चे की इम्यूनिटी को भी बूस्ट करता है। इम्यूनिटी बूस्ट रहेगी तो आपका बच्चा कम से कम बीमार होगा, उसकी ग्रोथ अच्छी होगी, because इसमें विटामिन सी भी होता है, ठीक है। और साथ ही साथ में यह आपके बच्चे की ब्रेन डेवलपमेंट के लिए बहुत अच्छा होता है, क्योंकि इसमें विटामिन बी सिक्स होता है, जिससे कि आपके बच्चे की जो ओवरऑल डेवलपमेंट कही जाए तो बहुत अच्छी होती है, चाहे वो ब्रेन की डेवलपमेंट हो या बच्चे की इम्यूनिटी की डेवलपमेंट हो, मतलब इम्यूनिटी बूस्ट करना हो, ठीक है, या फिर उसकी फिजिकली डेवलपमेंट हो, वो सारी जो डेवलपमेंट्स है वो बहुत अच्छी होती हैं। और बच्चे की ग्रोथ में भी बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। तो देखा जाए तो बच्चे की ओवरऑल ग्रोथ के लिए जो mango होता है वो बहुत अच्छा होता है। यह आपके बच्चे को ग्रो होने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। साथ ही साथ में mango को खाने से आपके बच्चे को कभी जो है ना डिहाइड्रेशन की प्रॉब्लम नहीं होगी, आपके बच्चे में पानी की कमी नहीं होगी, हमेशा आपका बच्चा स्वस्थ और हेल्दी रहेगा। तो ये जो सारे फ़ायदे मैंने आपको बताए हैं ये आम खाने से होता है दोस्तों। आप अपने बच्चों को आम ज़रूर दे सकते हैं, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। इसके अलावा भी आप अपने बच्चे को जो भी सीजनल फ्रूट्स हैं, जैसे कि मान लीजिए तरबूज है या फिर खरबूजा है, वो भी दे सकते हैं, इसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि ये जो है सीजनल फ्रूट्स होते हैं। इसके अलावा भी अगर आप विंटर सीजन की भी बात करें या अदर सीजन की बात करें तो सीजनल फ्रूट्स हमेशा हमारे बच्चों के लिए अच्छे होते हैं, आप उसको दे सकते हैं, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है ना दोस्तों। तो अगर आपके बच्चे ने अभी solid लेना स्टार्ट किया है तो सबसे पहले तो बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशन कि आगे आने वाली जर्नी में वो सब कुछ खाए, ठीक है ना। और अगर ये video आपके लिए हेल्पफुल रहा हो तो प्लीज़ video को LIKE करना बिल्कुल मत भूलिएगा। इस video को SHARE जरूर कीजिएगा हमारे अदर मदर्स के साथ में, जिससे उनकी भी हेल्प हो सके कि वो भी अपने बच्चों को जो है mango वगैरह इंट्रोड्यूस कर सकें, उनकी भी बच्चों की ग्रोथ जो है वो अच्छी हो सके।
और आपका बच्चा कितने महीने का है ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आप अपने बच्चों को mango दे रही हैं या नहीं ये भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
इसी तरह की और यूज़फुल video देखने के लिए प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।
चलिए मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए नमस्कार, thank you, thanks for watching.